हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज का जो हमारा प्लांट वीडियो टॉपिक है, एक रिक्वेस्टेड टॉपिक है और जो हमारे चैनल के व्यूअर हैं उरुज खालिद जी, उनका सवाल है कि उनका जो Arailia का प्लांट है उसकी पत्तियाँ गिर रही हैं, छूने से गिर जा रही हैं और उस पर ब्राउन स्पॉट हो रहे हैं, ब्राउन स्पॉट हो रहे हैं उसकी पत्तियों पे, तो ऐसा क्यों होता है और कैसे ठीक करें आप अपने प्लांट को। तो इसी टॉपिक पे वीडियो शेयर कर रही हूँ। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन दबाकर मेरे चैनल को, ताकि सारे प्लांट वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। तो स्टार्ट करती हूँ अपना वीडियो। तो आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स कि इसकी पत्तियाँ क्यों गिर जाती हैं, गिरती हैं या फिर इस पे ब्राउन स्पॉट जो होते हैं, निशान होते हैं, वो क्यों हो जाते हैं। तो बात करते हैं कि इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो क्यों गिर जाती हैं, लीफ फॉल होने के कारण क्या है। सबसे पहला कारण हो सकता है ओवर वाटरिंग, यानी कि आप अपने प्लांट में अगर ज़रूरत से ज़्यादा पानी डालते रहते हैं तो प्लांट की पत्तियाँ गिरना शुरू हो जाती हैं। तो अगर पत्तियाँ गिर रही हैं तो सबसे पहला कारण ओवर वाटरिंग, यानी कि बहुत पानी डालने की वजह से होता है। दूसरा कारण हो सकता है फ्रेंड्स कि इसमें ये एक ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट होते हैं। ह्यूमिडिटी लविंग plants बहुत सारे पौधों के बीच में रहना पसंद करते हैं जहां उनको ह्यूमिडिटी मिलती है। ये एक मॉइस्चर लविंग प्लांट भी है, तो मॉइस्चर बनाए रखने के लिए इनके ऊपर पानी का स्प्रे किया करें हमेशा, तो इसमें मॉइस्चर बना रहता है। अगर मॉइस्चर की और ह्यूमिडिटी की इन plants में कमी होती है तो ये प्लांट अपनी पत्तियां गिराना शुरू कर देते हैं, तो ये भी कारण हो सकता है पत्तियां गिरने के। इसके अलावा अगर आप इस प्लांट को बहुत ज़्यादा ठंडे जगह पे रखते हैं या फिर बहुत गर्म जगह पे रखते हैं तो भी इसकी पत्तियां गिरने लगती हैं। तो इस प्लांट को ऐसी जगह में रखें ना जहाँ जहाँ इसे ना ज़्यादा ठंड मिले ना ज़्यादा गर्माहट मिले, तो वो प्लांट, ये जो प्लांट है वहाँ पे अच्छी तरह से ग्रो होंगे। इन plants को सुबह की एक दो घंटे की हल्की धूप अगर मिलेगी ना तो बहुत अच्छी तरह से ग्रो करेंगे। तो ऐसी जगह में रखें जहाँ पे इस प्लांट को सुबह की कम से कम एक से दो घंटे की धूप मिल जाती है, तो ये प्लांट अच्छी तरह से ग्रो होते रहेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर इसमें कोई इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फेस्टेशन है, पेस्ट इन्फेस्टेशन जैसे कीड़े मकोड़ों का अटैक है, तो ये प्लांट की जो पत्तियां हैं तब गिरने लगती हैं। तो अगर ऐसा हो रहा है तो आप समझ लें कि आप ये सारे इंडिकेशन हैं आपके प्लांट में पत्तियां <clears throat> गिरने के कि क्या-क्या रीज़न है, सारे मैंने बता दी हैं। अब इसका आप क्योर कैसे कर सकते हैं, तो आ, अगर आप पानी इसमें ज़्यादा डाल रहे हैं तो पानी बहुत बैलेंस्ड वे में डालें। बहुत एक बार डालने के बाद जब मिट्टी सूखने लगती है तभी इसमें पानी दिया करें। इसके अलावा मॉइस्चर बनाए रखने के लिए पानी का स्प्रे किया करें, कम से कम दिन भर में एक बार ज़रूर स्प्रे किया करें।
दूसरी बात कि इसको ह्यूमिडिटी लविंग प्लांट है तो ह्यूमिडिटी बहुत सारे पौधों के बीच में रखें तो आपका प्लांट जो है पत्तियाँ गिराना बंद कर देगा। ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी बंद कर दें। और इसके इसके अलावा बात करते हैं फ्रेंड्स की फंगल इन्फेक्शन मतलब जो ब्राउन स्पॉट्स होते हैं वो क्यों होते हैं? तो फंगल इन्फेक्शन अगर हो जाता है इस प्लांट में, अगर किसी तरह का पेस्ट इन्फेस्टेशन होता है, कीड़े मकोड़ों का अटैक या कोई, जैसे हम पानी कहते हैं कि पानी गमलों में बहुत कम देना चाहिए, बैलेंस्ड वे में देना चाहिए, तो ये इसलिए कहते हैं क्योंकि मिट्टी में फंगस होता है। जब हम पानी बहुत ज़्यादा डाल देते हैं गमले में तो मिट्टी बहुत देर तक गीली बनी रहती है और गीली बनी रहने की वजह से इसमें फंगस डेवलप हो जाते हैं। और फंगस डेवलप जो होता है वो प्लांट की जड़ों को खाना शुरू करता है, फिर धीरे धीरे ऊपरी भाग में पहुंचता है और सारे प्लांट को ख़राब कर देता है। तो इसलिए प्लांट में ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए। और अगर आपके प्लांट में, प्लांट की जो मिट्टी है, potting mix है, उसमें अगर सॉइल में अगर मॉइस्चर नहीं है, कहने का मतलब है फ्रेंड्स कि जो मिट्टी है आपके गमले की वो हमेशा हल्की गीली रहनी चाहिए, मतलब उसमें नमी बनी रहनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गीली नहीं रहे लेकिन हाँ नमी बनी रहे। तब भी अगर नमी की कमी होती है मिट्टी में तो भी पत्तियाँ गिरती हैं। तो ये सारे कारण होते हैं पत्तियाँ गिरने के। और इसमें ब्राउन स्पॉट होने का कारण जो होता है वो फंगल इन्फेक्शन होता है, जैसा कि मैंने बता दिया। फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए आप कोई भी फंजीसाइड पाउडर का स्प्रे कर सकते हैं, एक चम्मच एक लीटर पानी में डाल के महीने में हर दो बार, यानी पंद्रह दिन में एक बार। इसकी पत्तियों पे पूरी तरह से पूरे प्लांट को अच्छे से नहला दें और बाकी बचा पानी, आप पानी जो डालते हैं गमले में उसी पानी को इसकी मिट्टी में डाला करें तो आपका प्लांट पूरी तरह से हेल्दी बना रहेगा। और सुबह की हल्की धूप ज़रूर दिखा दिया करें। तो यही थे आज का, यही थे आज के हमारे कुछ टिप्स plants को सेव करने के लिए, arailia plant ki pattiyan kyoun गिर जाती हैं और ब्राउन टिप्स होने के कारण। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.